जालवाट में करीब 24 साल पुराने बुक्तानों को लेगर आजबुरवार कुवानिजे कूट कूटा के नियाधिश क्यादिश पर सेला मिन सरविंदर और जालवाट पहुची है और चावली कैनल डिविजिन ओफिस में कुर्के की कारवाही शुरू की गई है लेकिन XEN के उर 25 दिन के समय देने की बाद वापस लोट गई है जुरान टीम ने बताया कि अगर नरधार इस समय पर भुक्तान नहीं मिलता है तो फिर से कुर्की की कारवाही की जाएगी चानकारी के उनसार भारते कंस्ट्रक्शन कंपनी कुशलबाग बांसफारा की ओर से जालवाट में आने से भुक्तान नहीं हुआ जालवाट पॉची टीम ने ओफिस पॉचकर एक्शन वरिंदर सिंग से भुक्तान को लेकर चरचा की जाहां उच्दिकारियों के दरदेश के बाद एक्शन में लिखित में 25 दिन का पत्र भुक्तान करनी को लेकर जबाब में दिया है इस पर यह हमने चवली एरिकिशन प्रोजेक्ट हिमतगड़ी में चवली डेम का काम किया था और हमने 2000 में इस वर्क को फाइनल कर दिया था काम भी विदिन टाइम पूरा किया लेकिन हमारे काफी पैमेंट रुख गया था तब हमने एक्शन साब से रिक्वेस्ट की तो उन्होंने हमारे पावर में नहीं है आगे से से शेंग्शन आएगा तो हम इसका प्रभ देंगे और एक्शन ने भी इस प्रभ को रिकमंड किया हुआ है लेकिन निकलने के बाद के पैमें में इभा हाइकोट के आधेश से इसमें निइप्त हुआ और हाइकोट मार्ध। सबीतन बंड हो हम पहलेहे पाइमेट होंुनियुद ये briefly करते। लेकिन उस बात को भींच साल होगे पाइम्न नहीं कर पाई थे लेकिन को फोल्ट अमर्वी अपकर करें waving अनुद्ड को दीबार्मेंट नहीं और अब जैसे भी कोई कारवाई होगी तो पॉर्ट के तुर्भ होगी और मेरे साथ डिग्रीदार भी आये हैं और एक करोट चौरासी लाग मान में 1811 रुपे का वारेंट है तो इनसे मैं भी बात कर रही हूं यह मुझे पेमेंट यदि यह मुझे सेटिस्वाइड आंसर इसका नहीं देते हैं तो मुझे कोट के आदेशा नुसार इनका आफिस को कुड़क करके जाना होगा और खेकेदार ही आपको बता पाएंगे कि इन्हों ने क्या गाम किया तो किसी साथ से इनका पैमिट हो सब्सक्राइब कि इनका पैमिट बगाया है अभी एक करोट चौरासी लाग मान में 1811 रुपे का पेमिट के कोट में बढ़न दिया है और आधिकारी रहें कि हमें कुछ समय दिया जाए तो मैं उनसे कह रहे हूं कि आप मुझे लिखित में आदिश देदें कि भई हम इतने समय में पेमिंट कर देंगे नहीं तो मैं आपका उफिस कुरा कद को जाना अभी वो पता रहे हैं मुझे कि क्या करना है कि